शेहर के बड़ा ताजबाग परिसर में आज अतिक्रमन की कारवाही की गई जिसमें कई दुकानों को अतिक्रमन कर तोड़ा गया इस दोरान परिसर में काफी तनाव का माहूल बना हुआ था जैसे देखते हुए पुलीस बंदोबस परिसर में तैनात किया गया बड़ा ताजबाग परिसर में अतिक्रमन कारवाई एनेमसी द्वारा की गई। बड़ा ताजबाग स्थीद भारत नमकीन और अन्य दुकानों को अतिक्रमन के चलते तोड़ा गया। इस दौरान दुकान मालिक रिजवान दिवान का कैना था के बिना किसी नोटिस के यह कार अब आरे जएक्ट कर दोड़ रहे हो यह पुकड की जगों है नहीं है यह दुकान का मालिक है आप ने इसको बता है लाइटन नहीं दिये सामन भी सरकानी नहीं दे आप्ते परवार मार दिये शुकर और महेंगे मोलका कैमी वेंब्रेसर तीवी भी विवी सब फिर गई है यह कौन बरके ने काभी पाच लाग रुपर लगा है मैंने चार मईने यह भारत नम्कीन समुझे की दुकान प्यारे खानवा सर को भी बोला के रुखाओ करके तो भी नहीं रुखे वो यह अच्छा करने हैं के बुरा करने हैं हमारे ताजबाब वासियों का अब का मोधी रा दुकान पर लग्यारे हैं उनका तोरने पर लेका नहींटा नहीं ताजबा नोटीस में बैता हमारे बोलने के पहए तोडना नहीं पे लुख़ए। भारत नमकीन दुकान के मालिक का कहना था कि उनकी दुकान को बिना नूटिस दिये अतिक्रमन विभाग के दस्ते ने तोड़ा है तो हमारी टीम ने अतिक्रमन विभाग के अधिकारी अशोग पाटिल से जाना तो पाटिल का कहना था कि उर्ष के पहले अतिक्रमन हटाने की कारवाई हर साल की जाती है साथ ही इस कारवाई से पहले सभी दुकान मालिकों को इस बात की जानकारी दी गई थी आने वाले कुछ ही दिनों में उर्स के चलते बड़ा ताजबाद में श्रधालू का ताता लगा रहता है ऐसे में किसी भी तरह की समस्या या दिक्कत ना हो इसके चलते यह कारवाई गई है ऐसा प्रासन के अधिकारियों का कहना है कैमेरा परसन रजकुमार महोड के साथ शितिजादेश मुख बीस ये नियूज नाकपूर